नमस्कार दोस्तों हम सीख रहे हैं 2D Animation और 2D Animation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा यह जो मेरे स्कीन पर देख रहे हैं यह gate कैसे open होता है कोई भी और उसको हम कैसे फिट से close कर सकते हैं तो इस टाइप का जो animation होता है किस टाइप से क्या जाता है आज की इस वीडियो में आपको डीटेल से बताने बाला हूं तो चलिए दोस्तों वीडियो इस्टार्ट करते है दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक कोर्स दिखा रहा हूं जो कि मैंने कुछ दिन पहले लगाया हूं जो कि animate CC पर पूरा कोर्स इस पर बना हुआ है इसमें आप अगर नीचे जाकर देखते हैं तो हर टाइप का animation इसमें क्रियेट करकर दिखाया हूं जिसमें कि आप देख सकते हैं कैसे बनाते हैं एनिमेशन कैसे करते हैं और एक मैं चोटा सा स्टोरी भी क्रियेट करके दिखाया हूं आप इस पर चेक आउट कर सकते हैं और इन्रॉल भी कर सकते हैं इस पर एक और कोर्स लगाया हूं जो कि Cartoon Animator 4 के ऊपर है इसमें भी आप देख सकते नीचे जाके इसमें भी मैं प्रोपर वे में क्रियेट करके दिखाया हूं कोई भी करेक्टर कैसे बनाते हैं एनिमेशन कैसे करते हैं अभी जो इसका प्राइस है आपको 399 में मिल जाएगा यह जो है चार दिनों के लिए वेलीड है जो की यूडिमी के तरफ से जो है यह परम आपको पहले क्या करना है हम इसमें आपको लेयर दिखाते हैं किस टैप से इसको हम मैनेज करते हैं हमारे पास दो लेयर है आप देख सकते हैं यहां पर दो लेयर है और इसमें क्या है कि एक तो है कि इसके जो चौखट बोलते हैं जो कि इस टैप से जो है चौखट बना हु और इस टाइब का जब animation करते हैं इसमें आपको symbol में बनाने की ज़रुरत नहीं होता है अगर symbol में create करते हैं तो आपको proper way में animation नहीं हो पाता इसके लिए हमने इसको shape में ही रखा हूँ और shape to apply करेंगे जो gate है तो हमने इसको देखिए सब्सक्राइब्स 약간 make और इसी को एपाप comes तो हम क्या लिए यहां पे मैं आपको देखां स shrinking और बाइस को बंध के लिए और फिर से इसको बंध होने के लिए मैं जो है 10 या 15 फ्रेम पर इसको मैं क्लोज करूंगा हम यहां से क्या करते हैं और इसमें एक ची और देखिए यहां पर कुंडी जिसको बोलते हैं जो गेट पकर के खोलते हैं लगाते हैं और उसको हमने सिम्बॉल में create किया है क्योंकि यह जो है normal animation करेंगे हम क्या करेंगे यहां पे 25 फ्रेम पे मैं एप 6 लगाता हूं इसमें F6 लगाने के बाद हम क्या करेंगे और वह लेयर है यह डेखिय यह लिए है जिसको हम rush animation करेंगे अभी हम इस तीन लेयर कोunft animation करेंगे रहां यहां कि यहां पर पॉनिटर है इसकोइए करें पूरा है हमारा सेलेक्ट हो गया है इतना करने के बाद हम क्या करेंगे क्यों कमतलब होता है कि आप देखते हैं free transform tool select करेंगे इसका shortcut command क्यों होता है इस पर click करते हैं click करने के बाद हम क्या करेंगे अभी हम जब animation करते हैं तो आप अगर देखिए control प्रेस करते हैं तो आप इस steps इसको animation करा सकते हैं लेकिन हमें क्या करना है जितना उपर करना है उतना नीचे भी करना है हम इसके लिए क्या करते हैं अगर control और shift प्रेस करते हैं और इस steps से उपर करते हैं तो आपको लगेगा जैसे खुल रहा है और नीचे करेंगे तो इस steps से बाहर की और खुलेगा तथ हम क्या करें ज़ Sie s अदर की ओर पहले खुलते हैं मिश्टप से ऐसको ऊपर की ओर इनिमेशन करेंगे और उसके बाद अल्ट प्रेस करते हैं और इस टैप से इसको दबा देते हैं अंदर की ओर और इसमें क्या करेंगे इसमें हम रगाएंगे right button क्लिक करते हैं और Save Twin Create करेंगे अब देखिए इसका जो animation है कुछ इस step से हो गया है अब हम क्या करेंगे यहां पर आने के बाद हम जो है जो कुंडी बना हुआ है यहां पर पकर के खोलते हैं इसको हम क्या करेंगे यहां पर लेके आएंगे यहां पर और इसको थोड़ा सा इस टैप से दवा देते हैं और इसमें हम करेंगे Classic Twin ठीक है अगर अब ही मैं आपको दिखाओं देखिए कुछ इस टैप से इसमें जो है गेट खुलना शुरू हो गया है और इसमें मैं थोड़ा सा और इसको मैं अल्ट प्रेस करके थोड़ा सा और दवा देता हूं कुछ इस टैप से और इसको भी मैं यहां पर रख देता हूं यहां पर जो कि पूरा खुल जा गेट इस टैप से अभी इसमें क्या हुआ कि अगर देखें तो इसमें डेफ्ट नहीं आ रहा है क्योंकि जब यह जब गेट खुले यहां पर थोड़ा सा यह जो है मोटा दिखाई दे इसके लिए हम क्या करते हैं यहां पर मैं एक new layer create करूँगा इसको रखेंगे सबसे नीचे और यहां से मैं एक box create करूँगा यहां पर यहां पर इस टैप से इतना मोटाई इसको रखते हैं और इसको मैं यहां तक कर देता हूं यहां तक और इसका color जो है हम same रखेंगे तो इसको eye dropper लेते हैं यहां से और इसको pick करते हैं इस step से feel हो गया और इसको मैं थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूं यहां तक और alt प्रेस करके इसको यहां तक कर लेते हैं इस step से जो है हमारा create हो गया है लेकिन इसमें क्या हुआ कि अगर अभी हम दिखाओं तो इसको हम थोड़ा सा light वर्जिन करेंगे जो हम को proper दिखाए दे तो इसको मैं थोड़ा सा light कर देता हूं इस step से लेकिन अभी क्या हुआ हमें यह दिखने रहा कि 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 step से खुल रहा है तो इसके लिए हमें क्या करना है हम जाते हैं यहां पर यहां पर आने कि बाद में इसको यहां पर रखूंगा और यहां पर मैं F6 लगाता हूँ एक और और यहां पर आने के बाद मैं क्या करूँगा इसको जो है उठा के यहां पर रखते हैं यहां पर और इसमें फिर से लगाऊंगा मैं सेप ट्वीन कुछ स्टैप से इसमें भी एनिमेशन हो गया अब मैं क्या करूंगा इसको थोरा सा छोटा करूंगा अल्ट प्रेस करके इसको मैं स्टैप से छोटा कर दिया और यहां से भी मैं क्या करूंगा अल्ट प्रेस करके इसको भी मैं यहां से छोटा कर दिया और मैं इसको जो है बिर्थ भी छोटा कर देता हूँ अल्ट प्रेस करता हूँ और इसको मैं इस टैप से छोटा कर दिया और अब क्या करेंगे अभी यह मैं दिखाता हूँ अगर मैं गेट को खोल के देखिए कुछ इस टैप से जो है दीरे दीरे इसके डेप तो है वो भी चौडाई बढ़ रही है और इसमें मैं थोरा सा डार्क कलर फील कर देता हूँ ज्यादा दिखाए देगा इस टैप से अभी देखिए अब मैं इसमें इनिमेशन दिखाओं देखिए कुछ इस टैप से इसमें इनिमेशन हो गया है और कंट्रोल इंटरप्रेस करते हैं और अभी मैं दिखाओं इसको मैं 25 फ्रेम 40 फ्रेम बाहर जाते मैं इसमें 40 फ्रेम तक फ्रेम क्रियेट करता हूँ एफ 5 करते हैं और कंट्रो करते हैं अभी इसमें आइनिमेशन नहीं हुगा इसके अंदर जाते हैं और इसके बाहर भी जाते हैं और यहां पर मैं 40 फ्रेम तक फ्रेम क्रियेट करता हूं अब control interface करते हैं देखिए कुछ इस टैप से इसमें जो है animation हो गया है अब जब ये दरवाजा खुल गई तो उसके बाद हम इसको जो है close भी करेंगे close कैसे करते हैं फिर से same process हम follow करेंगे यहां से हम जाते हैं इस layer के अंदर इसके अंदर जाते हैं और मैं क्या करूँगा यहां पर मैं 40 फ्रेम पर फिर से लगाऊंगा F6 F6 लगाने के बाद मैं क्या करूँगा इसको मैं करूँगा और यहां पर कुछ फ्रेम तक तक हम खुला रखेंगे यहां तक मान लिजे एपडू स् Sounds लगा देते हैं यह तक जो है है कि 10 फ्रेम तक इसको मान लिजे हम इसको खोल कर रखेंगे और में थोड़ा सा आगे बरा देता हूं हाए Rock Mr. Grolie पो पचाऊस तक कि और इसको में बाहर तक कर देता हूं और 50 फ्रेम तक मैं क्या करूँगा फिर से यह जो है इसको यहाँ पर अल्ट प्रेस करके रख दिये इस टैप से और इसको मैं क्या करूँगा राइट वटम किलिक करके सेप ट्विन कनवर्ट कर दूँगा अब देखिए यहाँ से फिर से यह क्लोज होना शुरू हो गया है और इसी टैप से इसमें मैं एप 6 लगाता हूं और यह जो फ्रेम है शुरू का इसको मैं रखूँगा यहाँ पर और इसको मैं क्लासिक ट्विन कर देता हूं अगर मैं अभी कंट्रोल इंटरप्रेस करता हूं सार्ट फ्रेम हम जो है इसके बाहर जाते हैं यहाँ पर मैं सार्ट फ्रेम क्रियेट करता हूं इसके बाहर जाते हैं यहाँ पर भी सार्ट फ्रेम क्रियेट करता हूं अब कंट्रोल इंटरप्रेस करते हैं अब देखिए ग है और यहां पर मैं एक करेक्टर लेकर आऊँगा यहां पर निव लेक्टर करते हैं और यह हमारे पास जो है एक करेक्टर है फ्रंट व्यू में इसको कोपी करते हैं यहां पर रखते हैं और यहां पर जीरो फ्रेम पर रखते हैं पेस्ट कर देते हैं यहां पर डुप्लिकेट करते हैं यहां से और इसको मैं रखता हूँ यहां पर और इसका जो पॉइंटर है यहां पर सेट करते हैं कि उसके बाद मैं क्या करूंगा इस लेर को मैं रखूंगा नीचे और यह जो है कि यहां पर जब गेट कुलती है तो यह एनिमेशन हो तो मैं क्या करूंगा यहां पर मैं यहां पर और इसको जो है मैं थोरा सा और आगे की और करता हूं यह जो गेट है ज्यादा देर तक खुले मैं इसको बीस बीस फ्रेम तक इसको जो है ओन करता हूं यह यहां से खुला रहे फिर बंद हो यह जो हमारा जो है 65 फ्रेम तक हम रखते हैं इसको भी हम यहां तक कर देते हैं 65 फ्रेम तक अब हम इसके अंदर जाते हैं अब हम क्या करेंगे इसको यहां तक आने के बाद यहां से हम एनिमेशन करेंगे यहां पर पॉइंटर लगाते हैं और इसको मैं यहां तक एनिमेशन करता हूं यहां पर F6 लगाता हूँ इसके बाद यह गेट अंदर आ गई और इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा कर लेता हूँ और यह जो है यह और बाहर की ओर आए यहां पर इसमें हम Classic Twin लगा देते हैं इस टैप से आप देख सकते हैं कुछ इस टैप से जो है इसमें एनिमेशन आ गया है अब मैं क्या करता हूँ इसके बाहर जाते हैं और हम साट फ्रेम तक इसमें क्रियेट करेंगे फ्रेम यहां पर साट फ्रेम हो गया और इसके बाहर जाते हैं यहां पर भी start frame हो गया create अब मैं इसको control interface करता हूँ आप देख सकते हैं कुछ इस type से जो है इसमें animation हो गया है इस type से दोस्तों कैसे किसी gate को खोलते हैं और उसको हम बंद करते हैं तो आसा करतों दोस्तों यह video आपको अच्छा लगगा तो मिलते हैं दोस्तों next video में आज के लिए thank you